नमस्कार, मैं हूं देवांशु, आप देख रहे हैं News4nation। इस साल bihar में चुनाव होने हैं और चुनावी सरगर्मियां तेज है। इस वक्त हम VIP पार्टी के कार्यालय में मौजूद हैं, जहां पर VIP पार्टी की तरफ से लगातार हर दिन बैठकों का दौर चल रहा है। आप सबसे पहले ये तस्वीरें देखिए, जहां पर VIP पार्टी के कार्यकर्ता जो हैं आए हुए हैं और एक मीटिंग, हाई लेवल मीटिंग चल रही है। दरअसल आपको बता दें, bihar के अलग अलग जिलों से VIP पार्टी के कार्यकर्ता आए हैं और बूथ को कैसे मजबूत किया जाए, बूथ कमेटी को, इसको लेकर चर्चा हो रही है, रणनीति तैयार की जा रही है। इस बैठक में खुद VIP पार्टी के अध्यक्ष mukesh sahani मौजूद हैं। हम बात करेंगे किस तरीके से स्ट्रैटेजी बनाई जा रही है, क्योंकि लगातार बैठकों का दौर आपकी पार्टी कार्यालय में चल रहा है।
नहीं देखिए, चुनाव नज़दीक है और हम चाहेंगे कि पूरे bihar में हर जिला से बातचीत हो। तो जिला कमेटी आज नालंदा, शेखपुरा और नवादा और गया, चार जिला का बैठक है और जिला के पदाधिकारी, वरिष्ठ नेता आज उपस्थित हुए हैं। और किस तरीके से 2020 में मिशन 2020 किस तरीके से जीता जाए और किस तरीके से अपने आप को मजबूत करना है, उसके ऊपर किस कौन सा सीट पर लड़के कैसे जीतना है, महागठबंधन के सारे साथी को जिताना है, वही सब पे चर्चा हो रहा है। और लगातार इसी तरीके से हर दो तीन जिला, चार जिला का रोज़ हम लोग बैठक कर रहे हैं और निरंतर पाँच तारीख तक हमारे बैठक जारी रहेगा और पार्टी के हित में हम लोग निर्णय ले रहे हैं, कहाँ से किसको चुनाव लड़ाया जाए, वो सारे चीज़ पे रणनीति पे बात हो रहा है।
हर दिन आप पार्टी के नेताओं के साथ बैठक कर रहे हैं, लेकिन महागठबंधन के नेताओं के साथ वो बैठक वाला विजुअल, वो बैठक वाला तस्वीर कब आएगा जब उपेंद्र कुशवाहा, Tejashwi Yadav, कांग्रेस के लीडरान और कब एक साथ बैठेंगे?
वो भी बहुत जल्दी समय ऐसा आ जाएगा कि एक साथ हम लोग दिखेंगे। इंटरनल हर पार्टी, हर किसी से इंटरनल बातचीत जारी है और वो ऑलमोस्ट बहुत लास्ट स्टेज पे है। और थोड़ा एनडीए को आगे बढ़ने दीजिए, एक कदम आगे बढ़ने दीजिए, उसके बाद हम लोग भी आ जाएंगे। हम लोग कहाँ, मतलब पहले उनको आना है क्योंकि वो दिल्ली से आएंगे यहाँ पे प्रेस कॉन्फ्रेंस करने के लिए। हम लोगों को क्या है, दस बजे मूड बनेगा, साढ़े दस बजे प्रेस कॉन्फ्रेंस कर देंगे। तो ये हम लोगों में बहुत बड़ा इशू नहीं। पहले दिल्ली वाले लोगों को कहिए bihar में आके आगे बढ़ने के लिए, हम लोग तो बिहारे में हैं।
इंतज़ार हो रहा है कि एनडीए एक कदम आगे बढ़ाए, उसके बाद आप अपनी चाल चलेंगे।
हाँ, बाहर वाले लोग पहले, दिल्ली वाले लोग आके पहले वो आगे आए तो फिर हम लोग तो घरे में हैं, bihar के हैं, कभी भी प्रेस कॉन्फ्रेंस कर लेंगे। हम लोग इंतजार कर रहे हैं दिल्ली वाले कुछ अपना निर्णय ले पहले bihar में।
पप्पू यादव से टच में हैं आप?
देखिए, bihar में जो बदलाव लाना है और एनडीए को हराना है, तो निश्चित तौर पे जो एनडीए को हराने के लिए जितने भी लोग हैं bihar में राजनीति कर रहे हैं, सब एक दूसरे से बातचीत वगैरह सब होना, आगे बढ़ना, आगे चलना, किस तरीके से करना, तो अभी बहुत हाल फिलहाल में बातचीत तो नहीं हुआ, लेकिन पूर्व में बातचीत हुआ है, कभी ऐसा होता है।
कितने सीटों पर चुनाव लास्ट टाइम जब हमने आपसे बात की थी तो कहा था, आपने हवाला दिया था इलेक्शन कमीशन का, कहा था कि 25 सीटों पर तो लड़ना ही लड़ना है, 24 सीट पर भी नहीं लड़ सकते हैं। उसके बाद क्या अब उस पर कंप्रोमाइज़ हुआ है या उतने सीटों पर अब कायम है?
नहीं नहीं, जो गाइडलाइन है तो उसके ऊपर ही लड़ना है, तो जो भी लड़ना है वो हम लोग गठबंधन के साथ ही बैठ के आ, सारा चीज़ क्लियर हो रहा है और अभी जब समय आएगा तब हम आप लोगों को बता देंगे, क्योंकि बहुत सारे साथी से सब बहुत सी चीज़ क्लियर करना बाकी है, तो वो सारे चीज़ क्लियर होगा तो आप लोगों के बीच में रखेंगे बात को। बगैर आप लोगों के बीच में रखे हुए बात ऐसा हो नहीं सकता है bihar की राजनीति में। तो समय आएगा तो बात रखेंगे। रहा हमारे इलेक्शन कमीशन का, तो वो है कि कोई भी नई पार्टी होता है जिसको उस चुनाव चिन्ह अगर रिन्यूअल करना रहता है तो 10% उनका गाइडलाइन है कि 10% सीट पर आपको चुनाव लड़ना पड़ता है, तो वो हमारे साथ है और उससे अधिक पे हम लड़ेंगे, उसमें कोई किंतु परंतु नहीं।
उम्मीद है कि Tejashwi Yadav आपको खुश कर देंगे सीटों के मामले में?
यहाँ खुश और नाराज़ करने वाली बात नहीं होता। bihar में हमारे पास एक अपनी ताकत है, 15% वोट उपचुनाव में हमने ला के दिखा दिया है। हमारे वजह से कोई चुनाव जीतता कोई हारता है, ये हमारे पास हैसियत है, ताकत है bihar में। लगभग में पौने दो सौ सीट पर ये ताकत है हमारी। तो हम गठबंधन में है, गठबंधन में कुछ हमारे साथी को चुनाव जिताएंगे, कुछ साथी हमको चुनाव जिताएंगे, कुछ सीट पे वो लड़ेंगे, कुछ सीट पर हम लड़ेंगे। यहाँ पे कोई किसी को खुश करने के लिए लड़ाई नहीं लड़ रहा। हम लोग तो यहाँ पे bihar के 12 करोड़ जनता को विकल्प देना चाहते हैं, 12 करोड़ जनता के लिए लड़ाई लड़ना चाहते हैं, 12 करोड़ जनता के लिए हर तरह का जो समस्या है उसको बाहर निकालना चाहते हैं। आज देखिए कोरोना के समय में किस तरीके से स्वास्थ्य विभाग किस तरीके से फेलियर है, किस तरीके से किसान परेशान है, किस तरीके से बाढ़ में लोगों को रहने के लिए घर नहीं है।
मैं अगर पूछूं कि Tejashwi Yadav को CM बनाने के लिए आप क्या कर रहे हैं तो क्या कहेंगे आप?
ये आज बैठक कर रहे हैं, वही कर रहे हैं। महागठबंधन में राष्ट्रीय जनता दल बड़ी पार्टी है, वही लीड करेंगे और उन्हीं के नेतृत्व में bihar में चुनाव होगा। तो हम 243 सीट किस तरीके से जीता जाए उसी के लिए तो आज बैठक रखा जा रहा है। कोई एक दो सीट जीतने के लिए आज बैठक नहीं रखा जा रहा। 243 सीट जीतने के लिए हर रोज 3-4 जिला का बैठक रख रहे हैं, लगातार छः दिन से लगातार लगे हुए हैं, आठ चार दिन और लगता है कि 4 रोज और लगेगा, तो 10 दिन का हमारा टाइम में पूरा bihar करते।
बायोडाटा भी कार्यालय में खूब आ रहे हैं।
हाँ, निश्चित तौर पे खास करके VIP पार्टी को आगे बढ़ाने में आ, हमारे अति पिछड़ा समुदाय का बहुत बड़ा योगदान है और हमने घोषणा भी किया है कि bihar में हमारे हमारे गठबंधन से हमको जितना भी सीट प्राप्त होगा उसमें से 33% अति पिछड़ा समाज को टिकट चुनाव लड़ाएंगे। क्योंकि इस समाज को अगर आप देखिएगा तो दो हज़ार दस की बात कीजिएगा तो 10% लोगों को भी चुनाव नहीं लड़ाया जाता है। 2015 की बात कीजिएगा तो उस समय हम लोग बहुत आंदोलन करके हम लोगों ने 14-15% पे लाए, लेकिन इस बार हमारा मानना है कि पूरे bihar में अति पिछड़ा समुदाय का भागीदारी बढ़ेगा और ख़ास करके मेरे पार्टी में तो हमने 33% उनको टिकट देने का हमने निर्णय लिया है और इसके लिए अभी अति पिछड़ा समुदाय में उम्मीद जगा कि हमको भी टिकट मिल सकता है। तो मुझे लगता है कि bihar से हर कोने कोने से अति पिछड़ा समुदाय में से बिंद बेलदार नोनिया मला निषाद के उपजाति हो या अन्य जितने भी समाज समूह है, 128 जाति का समूह है, सब इच्छा रखते कि हमको भी टिकट मिल सकता, क्योंकि उन्हीं के संघर्ष पे आज ये VIP पार्टी टिका हुआ। VIP पार्टी को लाने में उनका बहुत बड़ा योगदान है।
ठीक है, एक, एक सवाल यह है कि लालू यादव का प्लान है इस विधानसभा चुनाव को लेकर। पिछली बार लोकसभा चुनाव में क्या हुआ था, उन्होंने टिकट सहयोगियों को बांट दिया था और सहयोगी पार्टी ने अपने अपने हिसाब से उम्मीदवारों का चयन किया था। लेकिन इस बार लालू का प्लान है मिशन बिरादरी, जिसमें कि वो चाहते हैं कि यादव तबके के लोग भी सहयोगी घटक दल जो है उनके वो टिकट दें। तो क्या आप भी यादव को भी टिकट देने जा रहे हैं इस बार?
देखिए, इस बार जो उनका रणनीति है, प्लान है और वो क्या है वो आपको नहीं पता होगा और समय आने पे वो सारी चीज़ दिखेगा और हर जाति धर्म के लोगों को पार्टी में महागठबंधन में टिकट मिलेगा। एक दूसरे से राय विचार लेके टिकट दिया जाएगा, एक दूसरे को समझ के लिए दिया जाएगा और जहाँ पे जो कैंडिडेट जीत सकता है वहाँ पे उनको लड़ाया जाएगा और हर जाति समूह को ध्यान में रखते हुए उनको मौका दिया जाएगा। खास करके हम महागठबंधन में पिछड़े तबके के जो लोग हैं उन लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा जगह देने का हम लोग कोशिश करेंगे।
आखिरी सवाल, मुख्यमंत्री तो आप Tejashwi Yadav को ही बनाने, लेकिन उप मुख्यमंत्री किसे बनाना चाहते हैं?
वो भी महागठबंधन का जो प्लेटफॉर्म होगा वो भी चुनाव से पहले डिक्लेयर हो जाएगा, डिसीजन हो जाएगा और bihar में महागठबंधन में
आपकी ख्वाहिश कौन है कि bihar का मुख्यमंत्री, उप मुख्यमंत्री महागठबंधन से कौन बने? Mukesh Sahani बने? अच्छा,
देखिए, ख्वाहिश तो किस किनका नहीं होता कि हम बड़े से बड़े लीडर बने, लेकिन आप वो उस रास्ते पे चलना पड़ता है। तो हम लोगों ने चल के आए हैं और आगे भी चलें।
आप क्या आप नहीं चल रहे हैं क्या उस रास्ते पर? चल तो रहे हैं।
नहीं, उस रास्ते पे चल के आए हैं और आगे भी चलने का कोशिश कर रहे हैं। हर कोई इच्छा रहेगा, लेकिन ये सारी चीज़ें हमारे गठबंधन के प्लेटफॉर्म पे क्लियर होगा।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया Mukesh Sahani. लेकिन मैं एक आखिरी सवाल पत्रकार रहे प्रवक्ता से पूछ लेता हूँ कि आप लंबे अरसे से पत्रकारिता की है, अब आपने राजनीति में कदम बढ़ाया है, Mukesh Sahani की पार्टी के साथ हैं, क्या रीड कर पा रहे हैं पार्टी के माहौल को देखकर, क्या लग रहा है?
अभी मैं दो तीन
एक नेता के तौर पर नहीं, एक पत्रकार के तौर पर बताइएगा तो ज़्यादा अच्छा रहेगा।
मैं बता रहा हूँ, अभी दो तीन दिन से मैं बिल्कुल क्षेत्र के दौरे पे था। मैं दरभंगा साइड गया था, मधुबनी गया था, सुपौल गया था। जिस ढंग से इस पार्टी में जो बढ़ावा आया है, जो बढ़ा है ये पार्टी, और एक जो गोलबंद हुआ है पंद्रह प्रतिशत से ज़्यादा वोट, वो इस बार के चुनाव में बहुत बड़ा असर डालेगा। और ये पंद्रह प्रतिशत वोट ही तय करेगा कि bihar में इस बार किस पार्टी की, किस गठबंधन की सरकार बनेगी। और चूँकि ये पता है हमें कि Mukesh Sahani जी महागठबंधन में है, तो मुझे ऐसा लगता है, जब जहाँ भी मैं बात कर रहा हूँ, अपने पत्रकार लोगों से बात कर रहा हूँ कि इस बार महागठबंधन की सरकार बनना तय है मुकेश जी के कारण।
चलिए, ये थे राजीव मिश्रा जो कि VIP पार्टी के प्रवक्ता हैं। हमने VIP पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष Mukesh Sahani से भी बात की, जिनका साफ तौर पर कहना है कि महागठबंधन में उन्हें उचित सीटें मिलने जा रही है, क्योंकि उनका जो वोट बैंक है वो काफ़ी है। फिलहाल अभी तक के लिए इतना ही। आप देखते रहिए News4nation।